पार्ट 11 में हमने देखा था यूरी को कहते हुए कि जिल ने उसे धोखा दिया था जब वे एक मिशन पर थे। अब देखते हैं आगे। जिल शो से पूछती रही कि तुमने अभी क्या कहा। शो ने कहा, आपने डॉक्टर के लिए यूरी को धोखा दिया, जिसके कारण वो निराश हो गया और आपको छोड़कर चला गया। जिल कहती है कि मेरे पास कोई विकल्प नहीं था। शो ने वापस कहा कि वो वास्तव में नहीं गया, मुझे लगता है कि वो एक मिशन पर है। जिल ने पूछा, तुम्हारा मतलब क्या है? शो कहता है कि यूरी उस रोमांटिक किताब को अपने साथ ले गया। मुझे ऐसा लगता है कि वो अभी भी आपकी परवाह करता है। मैंने उसकी कुछ यादें देखी जहां वो उस किताब को पढ़ रहा था और एक तस्वीर को देख रहा था। यूरी ने फिर कागज़ में कुछ लिखा और उस किताब के अंदर छिपा दिया। शो ने फिर से कहा, मैंने वही सेम किताब दीप सी इंस्टीट्यूट के लाइब्रेरी में देखी। जिल बोली, वो मूर्ख नहीं है, अगर ऐसी कोई किताब है भी तो वो उसे कभी नहीं छोड़ेगा, बल्कि उसे छिपाने की कोशिश करेगा। शो ने कहा, हाँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यूरी ने उस किताब को किसी के लिए लाइब्रेरी में रख दिया। जिल ने पूछा, क्या तुम्हें पता है कि लाइब्रेरी का कौन सा रूम और लाइन नंबर में किताब है? शो ने जवाब देते हुए कहा, मैंने देखा कि वो किताब बुक शेल्फ के बीच में अकेली पड़ी है। मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन मुझे रूम नंबर याद नहीं है। लिंग ने पीछे से कहा, वो किताब रूम नंबर 319 में है। अगर आप दीप सी कॉलेज के लाइब्रेरी को ठीक से जानते हैं तो पता होने चाहिए कि ये रूम कहाँ है। 319 रूम में सभी गोपनीय किताबें रखी गई थी। जिल ने पूछा, तुम्हें इसके बारे में कैसे मालूम? लिंग ने कहा, ऐसा दिखावा मत करो जैसे तुम मेरे बारे में कुछ नहीं जानते। शो ने यूरी की मेमोरीज को देखने की कोशिश की और फिर कहा, मुझे याद नहीं है कि उसने कागज़ के दूसरी तरफ क्या लिखा था, लेकिन मुझे अभी भी याद है कि उसने पहले पन्ने पर क्या लिखा। शो फिर कहने लगता है, मैं एक उड़ता हुआ पंछी हूँ, एक अकेला रोमांटिक पंछी जो पृथ्वी के चारों ओर उड़ना पसंद करता है, लेकिन मेरा दिल दुख से भरा हुआ है क्योंकि मुझे अपना प्यार नहीं मिल रहा है। यह सुनकर जिल बोली, बस करो। शो ने फिर से कहा, यूरी की ज़्यादातर मेमोरीज में आप ही है। मुझे लगता है कि वो आपकी बहुत परवाह करता है। असल में वो आपका इंतज़ार कर रहा है। आप हमें कॉलेज वापस भेज दे, उसके बाद हम उस किताब को ढूंढने में आपकी मदद कर सकते हैं। इस बारे में सोचे कि आप यूरी से फिर मिल पाएंगे। जिल कहती है, मुझे उसकी परवाह नहीं है, जो चाहते हो वो करो। यह कहकर जिल ने बिजली की चेन को लिंक से हटा दिया और वहाँ से चली गई। बाहर बैठकर वो यूरी के बारे में सोचने लगी। उसने कहा कि तुमने मुझे अकेला क्यों छोड़ा? तुम्हें पता है कि मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती। मुझे अपनी गलती सुधारने का एक मौका तो दो। आखिर तुम हो कहाँ? वहाँ शो और लिंग रिजॉर्ट से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे होते हैं। शो ने कहा कि सिक्योरिटी सिस्टम में कुछ गड़बड़ है, हम इस अवसर का प्रयोग कर सकते हैं और ट्रांसपोर्ट सिस्टम ढूंढ सकते हैं। फिर दोनों मेन एग्जिट की ओर भागे। तभी अचानक सभी एग्जिट बंद होने लगे। मेन एग्जिट की तलाश में लिंग को एक सीक्रेट डोर मिला और गलती से उस सीक्रेट डोर के अंदर चली गई। यह देखकर शो उसे ढूंढने लगा। उसे ढूंढते हुए शो को भी एक सीक्रेट डोर मिला। फिर वो उसके अंदर गया और लिंग का नाम पुकारता रहा। बहुत ढूंढने के बाद उसे लिंग आउटर एग्जिट के पास मिला। शो भागते हुए उसके पास गया और कहा कि तुम आखिर कहाँ थे, मैं बहुत डर गया था। लिंग ने कहा, मुझे एग्जिट मिल गया जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम की ओर जाता है।
फिर दोनों ट्रांसपोर्ट सिस्टम की ओर चले गए। प्लेन की ओर जाते हुए लिंग ने सो से कहा, तुम पहले जाओ और प्लेन को स्टार्ट करो, मैं जिल को रोकने की कोशिश करूंगा अगर वो यहाँ आई तो। फिर शो प्लेन के अंदर गया और इंजन चालू किया। इंजन चालू करने के बाद उसने लिंग से कहा, तुम क्या कर रही हो, जल्दी यहाँ आओ। तभी लिंग कहती है कि बहुत दुख हुआ जब तुमने मुझे पहले छुआ था, लड़कियाँ कोमल और नाजुक होती है, फिर कभी उस तरह मत छूना। शो ने कहा, तुम लिंग नहीं हो, तुम हो कौन? लिंग बोली, ऐसा लगता है कि तुम एक दूसरे को ठीक से नहीं जानते, या मैं हूँ तुम्हारी खूबसूरत बहन जिल। प्लेन का एग्जिट बंद होने लगा। शो ने कहा, ये तुम कैसे हो सकते हो, मुझे बाहर निकालो। जिल ने कहा, तुम्हारी इच्छा अनुसार मैं तुम्हें वापस भेज रहा हूँ। शो ने पूछा, लिंग कहाँ है? जिल ने जवाब दिया कि वो यहाँ रहेगी, मैं उसकी अच्छी देखभाल करूँगा। जिल ने फिर से कहा, डीप सी इंस्टीट्यूट में वापस जाओ और वो किताब ले आओ और मुझे सौंप दो। अगर तुम्हें वो किताब नहीं मिली तो फिर तुम अपनी प्रेमिका को कभी नहीं देख पाओगे। लिंग के बारे में सोचकर शो कहने लगा कि मैं उसे नहीं बचा सका, मैं बेकार हूँ। वहाँ लिंग अभी भी सीक्रेट रूम से बाहर निकलने की कोशिश कर रही थी। तभी वहाँ जिल आई और बोली, तुम्हारे पुराने दोस्तों से मिलने का समय आ गया है। फिर जिल लिंग को अंडर करंट ऑर्गेनाइजेशन में ले गई, जहाँ कुछ लोग उससे पूछने की कोशिश कर रहे थे कि उसने ऑर्गेनाइजेशन क्यों छोड़ा। उन लोगों ने फिर से पूछा, तू मिशन पूरा करने के बाद वापस क्यों नहीं आए? तुझे उस मिशन के लिए अंडर करंट लीडर द्वारा ट्रेन किया गया था। जिल ने कहा, क्या ट्रेनिंग? लोगों को टूल बनाना ट्रेनिंग कहते हैं। उनमें से एक बंदे ने कहा, तुझे गर्व होना चाहिए कि अंडर करंट लीडर ने खुद तुझे ट्रेन किया, वह तुम्हें अपनी बेटी समान मानता है। उसी वक्त अंडर करंट लीडर वहां पर आया और लिंग से कहा, मैंने तुम्हें बहुत दिनों से नहीं देखा, तुमने अंडर करंट ऑर्गेनाइजेशन क्यों छोड़ा? तुम्हें नहीं जाना चाहिए था। अब मैं तुम्हारी वजह से उदास और निराश हूँ। लिंग कहती है कि तुमने मेरे माता पिता को मार डाला, मुझे तुमसे नफरत है। अंडर करंट लीडर ने फिर वो इलेक्ट्रीफाइंग रोड उठाई और लिंग को बिजली का झटका दिया। फिर कहा, ऐसा लगता है कि तुमने डीप सी कॉलेज से बहुत कुछ सीखा है, इससे पहले तुम मुझसे इस तरह बात करने की हिम्मत ना करते। सो हे गाइस, ikki here, मुझे बुखार हो गया है, इसलिए मेरी आवाज़ इतनी अच्छी नहीं है वीडियो में। पिछले दिन मैं और मेरे दोस्त एक झरने के पास डुबकी मारने गए थे, जिसके कारण मुझे बुखार हो गया। तो ठीक है, कल से ट्राई करूँगा डेली दो पार्ट डालने का, जो शायद देखते हो पाता है कि नहीं।